दोस्तों नमस्कार। विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव को लेकर congress और भारतीय जनता पार्टी, इन दोनों ने अपनी गतिविधियां तेज कर दी हैं, तैयारियों को अंतिम रूप देना शुरू कर दिया है। इनके साथ साथ ही बाकी अन्य पार्टियों भी, चाहे वो आम आदमी पार्टी है, इंडियन नेशनल लोकदल है या जननायक जनता पार्टी है, वो भी अपनी तैयारियों को धार दे रहे हैं। लेकिन haryana के अंदर चूंकि इस चुनाव के अंदर जो मुख्य मुकाबला होना है वो भारतीय जनता पार्टी और congress के बीच होगा। भारतीय जनता पार्टी के लिए जहां अपने 10 साल के शासन को दोबारा बचाने की कवायद है, तो congress के लिए 10 साल के सूखे को खत्म कर और एक बार फिर से haryana की सत्ता में आने की जुगत रहेगी। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि लोकसभा चुनाव के अंदर haryana की जनता ने congress और भारतीय जनता पार्टी दोनों के लिए रास्ते खुले छोड़ दिए। भारतीय जनता पार्टी जब दावा करती थी कि एक बार दोबारा वो 10 की 10 सीटें जीतेंगे, लेकिन BJP 5 सीटों पर सिमट गई। हालांकि कयास और चर्चाएं ये थी कि भारतीय जनता पार्टी की स्थिति haryana के अंदर बहुत अच्छी नहीं है और कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी 5 सीट बचाने में कामयाब हो गई भारतीय जनता पार्टी। इसे आप दोनों तरीके से ले सकते हैं कि 5 सीट बचा ली या फिर 5 सीट गंवा दी। लेकिन congress के लिए ज्यादा फील गुड हुआ कि congress को पिछले 10 साल का जो सूखा था लोकसभा का, यानी कि 2014 में केवल दीपेंद्र हुड्डा जीते थे और 2019 में वो भी हार गए, एक भी सीट नहीं मिली 19 में। लेकिन 2024 के चुनाव में congress ने भी 5 सीट जीतकर फील गुड खूब किया। अब बड़ी बात यह है कि विधानसभा चुनाव को लेकर जो मैंने आपसे कहा कि दोनों ही पार्टियों के लिए, congress और भारतीय जनता पार्टी के लिए, दोनों के लिए जनता ने एक संदेश दे दिया कि अगर आप अपनी तैयारी मुकम्मल करेंगे तो फिर हम भी देखेंगे। यानी कि जिस प्रकार की पॉलिटिकल पार्टीज तैयारियां करेंगी congress और भारतीय जनता पार्टी, वैसा ही फैसला, वैसा ही परिणाम उनको जनता दे देगी। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के सिलसिले में कल congress ने एक महत्वपूर्ण बैठक की थी। congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और देश की संसद में विपक्ष के नेता राहुल गांधी और उनके साथ congress के तमाम haryana के और सेंटर के नेता उस बैठक में मौजूद रहे। नीतियां बनाई गई, कार्यक्रम तय किए गए, नारा दिया गया 70 पार का और 5 मुद्दे भी तैयार कर दिए गए। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी पूरी तैयारी में है। भारतीय जनता पार्टी के जो राजनीतिक चाणक्य हैं अमित शाह, वो 29 तारीख को haryana के पंचकुला के ताऊ देवीलाल स्टेडियम में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को साधेंगे। बड़ा प्रोग्राम भी होगा और फिर जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर बड़ी टोली और छोटी टोली की अलग-अलग बैठकें चलती हैं वो भी होंगी, चल तो रही हैं आजकल भी। आज haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कैबिनेट की बैठक की और बाद में अपने विधायकों के साथ भी बैठक की।
तो मान लें दोनों पार्टियाँ राजनीतिक रूप से पूरी तैयारी कर रही हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपसे बात की थी congress की, कि congress की तैयारियाँ क्या है और congress में क्या क्या है। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा भारतीय जनता पार्टी की। दोस्तों, लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने जो अपने 10 कैंडिडेट उतारे, उसके अंदर एक नया प्रयोग किया। भारतीय जनता पार्टी ने कई निवर्तमान अपने सांसदों के टिकट काट दिए। करनाल से संजय भाटिया का टिकट काट दिया और मनोहर लाल जी को टिकट मिला, मनोहर लाल चुनाव जीत गए। कुरुक्षेत्र से नायब सिंह सैनी सांसद थे, वो लोकसभा छोड़ करके और क्योंकि अब मुख्यमंत्री बन गए, उनके स्थान पर नवीन जिंदल को टिकट दिया, नवीन जिंदल चुनाव जीत गए। लेकिन यही प्रयोग हिसार में नाकामयाब रहा। हालाँकि हिसार के जो सांसद थे वो BJP छोड़कर congress में चले गए, बृजेंद्र सिंह, और उनके स्थान पर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया रंजीत चौटाला को। रंजीत चौटाला चुनाव हार गए। अशोक तंवर को टिकट दिया सिरसा में, सुनीता दुग्गल का टिकट काट कर, लेकिन अशोक तंवर बुरी तरह चुनाव हार गए। मोहनलाल बड़ौली को टिकट दिया रमेश कौशिक का टिकट काटकर सोनीपत में, लेकिन मोहनलाल बड़ौली भी लगभग 20-22 हजार वोट से चुनाव हार गए। भारतीय जनता पार्टी ने बंतो कटारिया को टिकट दिया अंबाला में, क्योंकि वहाँ रतनलाल कटारिया जी का निधन हो चुका था, उनके स्थान पर उनकी धर्मपत्नी को टिकट दिया, लेकिन बंतो कटारिया भी वरुण मुलाना से चुनाव हार गई। अगर आगे चलें तो जिन पुराने चेहरों को रिपीट किया भारतीय जनता पार्टी ने, उनमें राव इंद्रजीत सिंह चुनाव जीत गए गुरुग्राम से, धर्मवीर चुनाव जीत गए महेंद्रगढ़ भिवानी से, कृष्णपाल गुर्जर चुनाव जीत गए फरीदाबाद से। अब अगर आगे चलें तो अगले चुनाव में क्या, 10 साल की भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश की एंटी इनकम्बेंसी है। इस एंटी इनकम्बेंसी को बदलने के लिए या जो सत्ता का विरोध होता है उसको बदलने के लिए, सरकार का विरोध होता है, चेहरे का विरोध होता है, उसको बदलने के लिए एक प्रयोग किया भारतीय जनता पार्टी ने। मनोहर लाल को मुख्यमंत्री पद से हटा करके सांसद का टिकट दिया और उनको सेंटर में ले गए, बना दिया पावर मिनिस्टर। नायब सिंह सैनी नए चेहरे बनकर के सामने आ गए। नायब सिंह सैनी के चेहरे पर भारतीय जनता पार्टी अब चुनाव मैदान में उतरेगी, ऐसा ही लगता है। नायब सिंह सैनी भी रोज नई नई योजनाएँ चला रहे हैं। हर विधानसभा क्षेत्र में जाकर वो जनता को आमंत्रित करते हैं कि मुख्यमंत्री निवास के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले हैं, और मुख्यमंत्री निवास पर अब कतार लगा करती हैं, आजकल भीड़ लगा करती है। लेकिन मैं जिस मुद्दे पर आपसे चर्चा में हूं वो इससे कुछ अलग है। मैंने आपको बताया कि भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव में प्रयोग किया, कई नेताओं के टिकट बदल दिए और उसका परिणाम यह हुआ, कुछ सफल हुए, कुछ असफल हुए, कुछ कामयाब हो गए, कुछ नाकामयाब रहे। लेकिन यह भी कहा जाता है कि अगर चेहरे ना बदले जाते तो फिर और भी ज्यादा दिक्कत होती। फरीदाबाद, गुरुग्राम और भिवानी महेंद्रगढ़ को अगर छोड़ दें तो भारतीय जनता पार्टी के लिए चेहरे बदलना उनके लिए रास भी आया। और अगर आप विधानसभा की बात करें तो विधानसभा में पार्टी को क्या करना होगा। मैं आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊँ कि उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति लोकसभा में बहुत खराब हुई।
जब उस खराब स्थिति पर समीक्षा की गई तो योगी आदित्यनाथ ने कह दिया, योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हमने तो आपसे पहले ही कहा था कि कम से कम 30-32 सांसदों के टिकट बदल दो, आपने नहीं बदले, परिणाम आपके सामने है। और अब haryana, क्योंकि haryana बहुत महत्वपूर्ण है, विधानसभा चुनाव जीतना भारतीय जनता, भले ही haryana स्टेट छोटा है लेकिन महत्वपूर्ण इतना है कि haryana दिल्ली को कई तरफ से घेरे हुए है। haryana से दिल्ली की राजनीति भी चलती है और अगर कहीं कुछ करना हो तो फिर haryana मुफीद बैठता है। आपको बता दूं कि पिछले सरकार के अंदर जो 2019 से 24 की सरकार थी, उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े-बड़े खेल haryana से चले, चाहे वो मध्य प्रदेश के अंदर ऑपरेशन लोटस चला हो, चाहे राजस्थान के अंदर ऑपरेशन लोटस चला हो, और चाहे फिर किसान आंदोलन को रोकने की बात रही हो, haryana एक मुख्य भूमिका में रहा। और अब भारतीय जनता पार्टी के लिए haryana बहुत जरूरी है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ी रणनीति बनानी होगी और वो बन भी रही है। राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को, जिसने कि 75 पार के नारे के साथ 2019 में उतरते हुए मात्र 40 सीटें जीती थी, इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कई बड़े प्रयोग करने होंगे। 2019 के चुनाव की अगर कहें तो भारतीय जनता पार्टी ने अपने कई नेताओं के टिकट बदल दिए थे, कई नेताओं के टिकट काटे थे। उस समय भी कई चेहरे बदले गए थे, कुछ में कामयाबी मिली और कुछ में नाकामयाबी भी रही, लेकिन यह जरूर है कि चेहरे बदलने का ज्यादा फायदा ही हुआ था। और अब, अब जब 2024 की बात चलती है तो 2024 के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी के अंदर वही बात आती है कि आखिर कौन से चेहरे बदले जा सकते हैं, किन-किन सीटों पर BJP अपने नए फेस उतार सकती है और कौन से चेहरे ऐसे हो सकते हैं कि जिन चेहरों की बदौलत 2024 की वैतरणी पार की जा सकती है। haryana के 40 विधायक भारतीय जनता पार्टी के बने थे और बाद में उनमें भव्य बिश्नोई और जुड़ गए, जिसे मिलाकर के 41 विधायक हो गए। आज haryana में भाजपा के 41 विधायक हैं। एक करनाल का चेहरा बीच में बदला कि मुख्यमंत्री जो मनोहर लाल हुआ करते थे, उनके मुख्यमंत्री से इस्तीफा हुआ और बाद में विधायक से इस्तीफा हुआ, उनके स्थान पर विधायक बनकर नायब सिंह सैनी, यानी कि चेहरे पूरे 41 के 41 ही रहे। अब इन 41 चेहरों के अलावा बाकी जो बचते हैं 49 चेहरे कौन से होंगे, 41 चेहरों में भी कितने चेहरे बदले जाएंगे? क्योंकि अगर मैं पलवल जिले की बात करूं तो पलवल जिले के अंदर भी पार्टी के तीनों प्रत्याशी जो तीन विधायक हैं, उनके लिए हवाएं कुछ ऐसा कहती हैं कि अगर चेहरे ना बदले गए तो समस्या बन सकती है। अगर फरीदाबाद की बात, फरीदाबाद की तरफ भी आए तो फरीदाबाद के लिए भी कहा जाता है कि फरीदाबाद के अंदर भी कुछ सीटें ऐसी है जहां पर चेहरे बदले जाएंगे। लोग चर्चा एनआईटी की भी करते हैं, चर्चाओं में तो फरीदाबाद भी आता है और चर्चाओं में पृथला भी है।
अगर गुरुग्राम ज़िले के अंदर जाएँ तो गुरुग्राम ज़िले में भी यही बात आती है कि चेहरे तो वहाँ भी बदले जाएँगे। अगर आप उससे आगे चलें, चाहे रोहतक, कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला, यमुनानगर, जगाधरी, आप जहाँ भी देखें तो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को 2024 फतेह करने के लिए अपने कई पुराने नेताओं के, यानी कि जो उनके विधायक हैं, उनके टिकट बदलने पड़ेंगे, टिकट काटने पड़ेंगे और उनके स्थान पर नए और ऊर्जावान लोग सामने लाने पड़ेंगे। दोस्तों, एंटी इनकम्बेंसी रोकने के लिए सबसे बड़ा फैक्टर होता है कि वहाँ का चेहरा बदल दिया जाए। एंटी इनकम्बेंसी रोकने के लिए सबसे बड़ा एक कारक होता है कि वहाँ पर नए चेहरे सामने ले आए जाएँ। इससे होता क्या है कि जो पुराने जो नेता होते हैं, पुराने जो चेहरे होते हैं, पुराने जो विधायक मंत्री होते हैं, उनसे जो नाराजगियाँ होती हैं जनता की, वो खत्म हो जाती हैं। और जनता उन नाराजगियों को भूल करके और फिर नए जो चेहरे आते हैं उन पर भरोसा जगाने लग जाती है कि ये नया चेहरा है, कुछ नया करेगा। और भारतीय जनता पार्टी की तो एक कार्यशैली रही है कि हर चुनाव के अंदर कुछ नया कर दिया जाए। और अगर आप इस चुनाव की बात भी करें जो लोकसभा का चुनाव 2024 का हुआ था, न केवल भारतीय जनता पार्टी की अगर कुल मिलाकर के भी बात कर ली जाए तो इस बार संसद के अंदर 260 से ज़्यादा चेहरे ऐसे हैं, सांसद ऐसे हैं जो पहली बार चुन करके आए हैं। इसका मतलब वो सभी नए चेहरे थे। इन सबको देखते हुए भारतीय जनता पार्टी के जो चाणक्य हैं अमित शाह, हालाँकि वो नफ्स तो टटोलेंगे, उनतीस तारीख को जब आएँगे वो पंचकुला के अंदर अपनी पार्टी के नेताओं से मिलेंगे, पार्टी के प्रभारी और सह प्रभारी भी इस काम को कर रहे हैं, लेकिन ये जरूर है कि चेहरे कहाँ कहाँ बदले जाएँगे, कितना मंथन होगा, कितना कितना मनन होगा और उसके हिसाब से पार्टी की वैतरणी पार करने के लिए कौन से नई पॉलिसी और कार्यक्रम सामने लाए जाएँगे। वैसे आपको क्या लगता है कि चेहरा बदलना कितना कारगर साबित हो सकता है? आपको क्या लगता है कि haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी अब की बार कैसा प्रदर्शन करेगी? और आपको क्या लगता है कि क्या haryana के अंदर BJP सेंटर की तरह हैट्रिक भी लगा सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएँ। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।